अस्सलाम वालेकुम Grade 4, मैं हूं सबा, आपकी Science टीचर, और आज हम कंटिन्यू करने वाले हैं आपकी बुक के चैप्टर नंबर 8 को, जो कि है forces, tools and machines. So far हम चैप्टर नंबर 8 में बात कर चुके हैं ग्रेविटी के बारे में और बोयंसी के बारे में। आज हम उससे एक स्टेप फर्दर जा रहे हैं और बात कर रहे हैं friction के बारे में एंड air resistance के बारे में। तो आइए बोर्ड पर चलकर देखते हैं कि ये दोनों चीज़ें क्या होती हैं। Today we'll beginning our lesson about friction. हम पढ़ते हैं कि friction की डेफिनेशन क्या होती है। Friction is a force that slows down or stops objects that are sliding past each other. तो बेसिकली आपने friction अपनी लाइफ में इंक्रीज बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस की होगी, but however you might not be able to recognize it कि वो होती क्या है। ठीक है, तो आज हम बात करेंगे friction बेसिकली क्या चीज़ होती है। Friction होती है जब कोई से दो ऑब्जेक्ट्स आपस में रगड़ खाते हैं, एक दूसरे के साथ इन कॉन्टैक्ट आते हैं, तो उनके दरमियान एक फोर्स प्ले करती है, और वो फोर्स कौन सी होती है? वो friction होती है। और फिर friction का रोल ये होता है कि वो उन दोनों ऑब्जेक्ट्स को स्लो डाउन या स्टॉप कर देती है। तो अगर कोई भी दो ऑब्जेक्ट्स एक दूसरे के साथ इन टच आ रहे हैं और उसकी वजह से स्लो डाउन हो जाते हैं या रुक जाते हैं, तो उसके दरमियान कौन सी फोर्स एक्ट कर रही है? वो friction की फोर्स एक्ट कर रही है। आए friction की एग्जाम्पल पढ़ लेते हैं। सबसे पहली एग्जाम्पल यहाँ पर उन्होंने दी हुई है ब्रेक पैड्स की। तो आप सबने कभी ना कभी बाइसाइकिल राइड की होगी। बाइसाइकिल में होते हैं ब्रेक्स, राइट? तो आप उन ब्रेक्स को प्रेस करते हो और आपकी बाइसाइकिल स्टॉप कर जाती है। वो किस तरह से होता है? आखिर बाइसाइकिल की ब्रेक को प्रेस करने से ऐसा क्या होता है कि बाइसाइकिल जो है पहले स्लो डाउन करती है फिर वो रुक जाती है? तो बेसिकली होता ये है कि आप जब बाइसाइकिल की ब्रेक को प्रेस करते हो तो उसके ब्रेक पैड जो हैं वो साइकिल के टायर के रिम के साथ इन कॉन्टैक्ट आते हैं, और उसकी वजह से साइकिल के टायर का जो रिम होता है और जो आपकी ब्रेक पैड होती है उन दोनों के दरमियान friction पैदा होती है। उसके पैदा होने की वजह से फिर साइकिल जो है वो स्लो डाउन करती है और फिर स्टॉप कर जाती है। तो बेसिकली जो friction है साइकिल के टायर के रिम के दरमियान और आपके ब्रेक पैड के दरमियान, उसी की वजह से आपकी साइकिल रुक रही है and it is coming to a halt. दूसरी एग्जाम्पल क्या है? क्रिकेट बॉल की। अगर आप क्रिकेट खेल रहे होते हो और आप ग्राउंड पे अपनी बॉल को फेंकते हो तो काफ़ी देर तक वो उसके ऊपर रोल होती रहती है, ड्रैग होती रहती है और उसके बाद वो जाके रुक जाती है। तो ऐसा क्या होता है कि आपकी बॉल जो है वो ग्राउंड के ऊपर जा रही है, स्लो डाउन कर रही है और फिर रुक रही है। उसकी भी यही वजह है कि बॉल और ग्राउंड के दरमियान friction होना शुरू हो जाती है, क्योंकि वो दोनों एक दूसरे के साथ इन कॉन्टैक्ट होते हैं, दोनों का एक दूसरे के साथ राब्ता हो रहा होता है, जिसकी वजह से उनके दरमियान friction की फोर्स पैदा होती है, जो कि कोई से दो ऑब्जेक्ट जो आपस में स्लाइड कर रहे हों उनके दरमियान पैदा होती है। और जैसे ही friction पैदा होती है उसके बाद क्या होता है कि friction का काम ही होता है कि वो उस ऑब्जेक्ट को स्लो डाउन कर दे या उसको स्टॉप कर दे। तो पहले क्योंकि friction थोड़ी कम होती है, बॉल स्लो डाउन कर जाती है, लेकिन जब friction की फोर्स ज़्यादा हो जाती है तो फिर क्या होता है, फिर आपकी बॉल बिल्कुल स्टॉप कर जाती है। आगे देखते हैं, रफ और bumpy surfaces have more friction than smooth और ग्रीजी सर्फेसेस। ये काफ़ी कॉमन सेंस की बात है कि जो आपकी कोई रफ सरफेस होती है, जैसे कि आपकी रोड या फिर कोई रॉकी सी सरफेस, वो ज़्यादा friction शो करती है। क्यों? क्योंकि उसके अंदर ज़्यादा टेरेन होता है, ज़्यादा रफ सरफेस होती है। उसके साथ जब कोई ऑब्जेक्ट कॉन्टैक्ट में आता है तो वो ज़्यादा ज़्यादा रफ एक्सपीरियंस करता है उसके साथ कॉन्टैक्ट को, and that is why your object will experience more friction.
हाउएवर जब आप किसी स्मूथ सरफेस के साथ इन कॉन्टैक्ट लाते हो किसी ऑब्जेक्ट को तो फिर उसके ऊपर friction कम एक्ट करती है। तो यहाँ का बेसिक कोर आइडिया यही है कि रफ सरफेसेस जो है वो ज़्यादा friction जो है उसको इंस्टॉल करते हैं in comparison to smooth surfaces. इसकी भी एग्जांपल हम पढ़ लेते हैं। मार्बल अलोंग ग्लास, अगर आप कहीं पे ग्लास देखो और उसके ऊपर एक मार्बल को फेंको तो आप देखोगे कि मार्बल बहुत आराम से स्लाइड करता हुआ जा रहा है और उतनी जल्दी ना रुक रहा है, ना ही स्टॉप कर रहा है, ना स्लो डाउन कर रहा है। However ball along wooden log, अगर आप कोई बॉल लेते हो और उसको वुडन लॉग के ऊपर से गुजारते हो तो फिर क्या होता है, वुडन लॉग क्योंकि एक लकड़ी का पीस है जो कि काफ़ी रफ है इन सरफेस, तो वो ज़्यादा friction एक्सपीरियंस करेगा और आपका बॉल जल्दी रुक जाएगा और जल्दी स्लो डाउन कर जाएगा। So in this manner you can differentiate कि जो रफ सर्फेसेस हैं वो क्या हैं, वो ज़्यादा friction इंस्टॉल करती हैं और जो स्मूथ सर्फेसेस हैं वो कम friction इंस्टॉल करती हैं। आगे हम कह रहे हैं कि friction only acts on solids. तो ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, बार बार आपसे पूछा भी जाएगा कि friction जो है वो हर स्टेट ऑफ मैटर पे एक्ट करती हैं। पहले तो ज़रूरी ये है कि क्या आपको याद है स्टेट्स ऑफ मैटर क्या होती हैं। स्टेट्स ऑफ मैटर में आ जाते हैं सॉलिड्स, लिक्विड्स और गैसेस, और उन तीनों के पार्टिकल्स जो होते हैं डिफरेंटली अरेंज्ड होते हैं, ठीक है। तो फिर उन पर डिफरेंट तरह से forces एक्ट करती हैं, जैसे कि friction की फोर्स जो है वो सॉलिड पे तो एक्ट करती है क्योंकि बॉल, ग्राउंड, ये सब चीज़ें सॉलिड्स हैं। जब ये सॉलिड्स एक दूसरे के साथ इन कॉन्टैक्ट आते हैं तो ये friction एक्सपीरियंस करते हैं। हाउएवर लिक्विड्स में उस तरह से friction नहीं होती, ना ही गैसेस में होती है। तो फिर गैसेस और लिक्विड्स में कौन सी फोर्स एक्ट करती है, अभी हम उसके बारे में पढ़ने वाले हैं। उस फोर्स का नाम होता है resistance and that is different. आए आगे चल के देखते हैं कि अब ये कौन सी forces हैं। अब हम बात करने वाले हैं air resistance के बारे में। क्यों? क्योंकि अभी अभी हमने डिस्कस क्या किया है, हमने डिस्कस किया है कि friction जो होती है वो सिर्फ सॉलिड्स पे एक्ट करती है और गैसेस और लिक्विड जो हैं उन पे डिफरेंट फोर्स एक्ट करती है उनको स्लो डाउन करने के लिए या स्टॉप करने के लिए। तो गैसेस के केस में वो क्या होगी, वो होगी air resistance, और वाटर के केस में, लिक्विड्स के केस में वो water resistance होगी। आए हम air resistance के बारे में पढ़ते हैं। A type of friction in which air slows down an object. तो इसमें क्या हो रहा है कि बजाय इसके कि दो ऑब्जेक्ट एक दूसरे के साथ इन कॉन्टैक्ट आए, एक ऑब्जेक्ट एयर के साथ इन कॉन्टैक्ट आता है और एयर उसको स्लो डाउन कर देती है। Examples, walking with wind coming towards you, a falling parachute. हम इन दोनों एग्जाम्पल्स के बारे में बात करते हैं। सो we would say कि आप क्या कह रहे हो कि आप कह रहे हो कि जब आप किसी हवा में चलते हुए जाते हो, राइट, अगर विंड आपके डायरेक्शन में आ रही है when it's coming towards you और आप उसकी तरफ वॉक कर रहे हो तो आपके लिए वॉक करना कितना मुश्किल होता है, स्पेशली तेज हवा में। It becomes harder as the wind increases. क्यों? क्योंकि विंड जो है वो आपकी तरफ रेजिस्टेंस को भेज रही है, आपके ऊपर फिर air resistance एक्ट कर रही होती है। तो आप फोर्स लगा रहे होते हो आगे जाने के लिए, लेकिन साथ air resistance फोर्स कर रही होती है आपको पीछे जाने के लिए, जिसकी वजह से आपकी स्पीड स्लो डाउन हो जाती है। आपके लिए तेज हवा में अगर वो आपकी तरफ आ रही हो तो चलना मुश्किल होता है। हाउएवर अगर आपके पीछे से विंड आ रही हो, राइट, आपके पीछे से उसका डायरेक्शन इस तरफ हो और आपके सामने से ना आ रही हो, तो फिर वो आपको हेल्प करती है और आप ज़्यादा आसानी से आगे की तरफ बढ़ सकते हो। फिर वो आपके प्रोसेस को हिंडर नहीं करती। तो इसकी यही वजह होती है कि air resistance उस वक्त आप पे एक्ट कर रही होती है, क्योंकि एयर जब किसी ऑब्जेक्ट के साथ इन कॉन्टैक्ट आती है ऑपोजिट डायरेक्शन से तो वो उस पर air resistance इंप्लाई करती है। दूसरी एग्जांपल हम कह रहे थे अ फॉलिंग पैराशूट की। तो पैराशूट जब आसमान से गिरता है तो यही होता है कि पहले वो तेजी से गिर रहा होता है, फिर उसके ऊपर air resistance बढ़ती जाती है, जिसकी वजह से वो नीचे आने तक स्लो डाउन कर जाता है और इवेंचुअली बिल्कुल नीचे आके रुक जाता है। इसी वजह से लोग उसको यूज करते हैं ऊपर से जंप करने के लिए। क्यों? क्योंकि वो नीचे स्मैश करके फौरन नहीं गिरेगा, वो स्लो डाउन कर जाएगा। उसका बलून जब खुलेगा तो उसके बाद air resistance उस पर एक्ट करेगी और फिर air resistance उस बलून को स्लो करते हुए आपके पूरे पैराशूट को स्लो डाउन कर देगी and then you will easily come down and land on the ground. Next हम पढ़ रहे हैं water resistance के बारे में। अभी तक हमने बात किस किस चीज़ की कर ली? हमने बात की friction के बारे में जो कि सॉलिड्स के दरमियान होती है, और हमने बात की air resistance के बारे में जो कि एयर एक्ट करती है किसी दूसरे ऑब्जेक्ट के ऊपर। अब हम कह रहे हैं कि water resistance क्या होती है, क्योंकि लिक्विड्स में तो friction नहीं होती, तो फिर लिक्विड्स क्या एक्सपीरियंस करते हैं? Water resistance. आए पढ़ते हैं। A force where water slows objects और बॉडीज डाउन। Very simple. अब यहाँ पर भी वही हो रहा है कि ऑब्जेक्ट्स और बॉडीज स्लो डाउन हो रही हैं by coming into contact with water this time. तो इन तीनों forces का काम एक ही है कि क्या करते हैं, ये ऑब्जेक्ट्स को स्लो डाउन कर देते हैं जब वो किसी चीज़ के साथ कॉन्टैक्ट में आते हैं। friction की सूरत में वो ऑब्जेक्ट जो है वो किसी सॉलिड के साथ इन कॉन्टैक्ट आता है, air resistance की सूरत में वो ऑब्जेक्ट जो है वो किसी एयर के साथ इन कॉन्टैक्ट में आता है, और water resistance में वो ऑब्जेक्ट वाटर के साथ इन कॉन्टैक्ट आता है। तो इसी वजह से water resistance में क्या हो रहा है कि जब कोई ऑब्जेक्ट स्लो डाउन कर जाए वाटर की वजह से, तो फिर हम कहते हैं कि उसमें water resistance एक्ट करी है। इसकी क्या एग्जाम्पल वो हमें बता रहे हैं, walking in a swimming pool. अगर आपने कभी स्विमिंग पूल में चलने की कोशिश की हो तो आपने एक्सपीरियंस किया होगा कि बहुत ज़्यादा एफर्ट लगती है। क्यों? वो एफर्ट इसलिए लगती है क्योंकि आपको वाटर की रेजिस्टेंस को बीट करके उससे आगे बढ़ना होता है। तो वाटर में इसी वजह से किसी भी चीज़ को, इवन अगर आप अपना हाथ भी जोर से डालो और गुजारने की कोशिश करो तो you will experience some force telling you to stay back, right? It will be pushing you backwards, and that is exactly what water resistance is doing. Now that we discuss these three forces, हम बात करने लगे हैं अब क्वेश्चन एंड आंसर्स की। तो सबसे पहले सिंपल से ट्रू एंड फॉल्स कर लेते हैं। Question and answers, true और false. Buoyancy is an upward pressure. सबसे पहले वो आपसे पूछ रहे हैं कि buoyancy क्या एक अपवर्ड प्रेशर होता है? Is it true और false? Think about it. Well, it's completely true, क्योंकि जी हाँ, buoyancy बिल्कुल अपवर्ड प्रेशर को ही कहते हैं। ये क्या है? ये वो वाली फोर्स है जो वाटर एक्सपीरियंस करता है, जिसकी वजह से बॉडीज और ऑब्जेक्ट्स वाटर में फ्लोट करती हैं और वो अपवर्ड प्रेशर की वजह से ही फ्लोट करती हैं। आए अब हम आगे चलते हैं। In the B part, let's see what we have to read. A smooth surface will have more friction than a rough surface. तो वहां पर वो क्या कह रहे हैं? वो कह रहे हैं कि अगर सरफेस स्मूथ होगी तो वो कम friction एक्सपीरियंस करेगी in comparison to a surface that is rough. This is completely false, क्योंकि हमने रिसेंटली डिस्कस किया है क्या कि रफ सरफेसेस जो होती हैं वो ज़्यादा friction एक्सपीरियंस करती हैं, उनके ऊपर friction ज़्यादा स्ट्रॉन्गली एक्ट करती है, जबकि स्मूथ सरफेसेस पे friction इस तरह से एक्ट नहीं करती। जैसे कि हमने मार्बल ऑन द ग्लास की एग्जाम्पल ली थी कि जब आप मार्बल को ग्लास पे फेंकोगे तो वो आराम से जाएगा, स्मूथली जाएगा, उसके ऊपर उतनी ज़्यादा friction एक्ट नहीं करेगी। हाउएवर अगर आप किसी बॉल को किसी रफ वुडन लॉग पे फेंकोगे तो क्या होगा, वो ज़्यादा friction एक्सपीरियंस करेगा। So this will be completely false. Third part में वो कह रहे हैं friction occurs with all states of matter. Completely incorrect. Why? It is incorrect because friction सिर्फ किस पे एक्ट करती है? Friction सिर्फ और सिर्फ सॉलिड्स पे एक्ट करती है, वो किसी और स्टेट ऑफ मैटर पे एक्ट नहीं करती। बाकियों के लिए हमने बात की है रेजिस्टेंस की, जो कि एयर और वाटर में डिफरेंट तरीके से एक्ट करती हैं, but friction is only restricted to solids. सिर्फ जब दो सॉलिड्स एक दूसरे के साथ इन कॉन्टैक्ट आते हैं तो उनके दरमियान friction पैदा होती है, उसके अलावा किसी और स्टेट ऑफ मैटर में friction पैदा नहीं होती। और अगर होती भी है तो हमने उसको क्या नाम दे दिया है? हमने उसको रेजिस्टेंस का नाम दे दिया है। आगे पढ़ते हैं इन योर नोटबुक। अब क्योंकि हमने ये तीनों बातें डिस्कस कर ली हैं, अब हमारा अगला यूनिट जो है वो machines के बारे में, हम forces के बारे में डिस्कशन कर चुके हैं, तो मैं चाह रही थी बिफोर वी मूव ऑन हम इसके क्वेश्चन आंसर्स को एक दफ़ा कर लें ताकि हम रिफ्लेक्ट कर सकें कि हमने इनके बारे में अभी तक क्या सीखा। आए पहला क्वेश्चन पढ़ते हैं। What is friction? Give two examples. क्या अभी भी इसको एक्सप्लेन करने की जरूरत है? I really don't think so. तो friction क्या होती है? जब दो ऑब्जेक्ट्स एक दूसरे के साथ स्लाइड अलोंग करते हैं और उसकी वजह से वो स्लो डाउन हो जाते हैं या फिर वो स्टॉप कर जाते हैं तो वो friction होती है। Friction causes the two objects to stop or slow down when they come into contact with one another. However, इसकी दो एग्जाम्पल्स आप कोई सी भी दे सकते हो, ज़रूरी नहीं कि जो हमने डिस्कस की थी अभी recently about different the ball falling from the ground या फिर ऑफ योर ब्रेक पैड्स, आप उनको नहीं लेकर आओ, आप और भी एग्जाम्पल्स के बारे में सोच सकते हो। जैसे कि आपकी गाड़ी की ब्रेक्स होती हैं, आप यूजली अपने हर रोज़ की ज़िंदगी में उनको यूज़ करते हो, आपको हेल्प करती हैं अपनी लाइफ को कैरी ऑन करने में, है ना। तो उसी तरह आप बात कर सकते हो कि जो गाड़ी है उसको जब आप ब्रेक दबाते हो तो गाड़ी हॉल्ट पे आ जाती है, that is also friction coming into play. इसके अलावा जब आप स्लाइड लेते हो तो स्लाइड पे भी आप नीचे जाके क्यों रुक जाते हो? पहले आप स्लो डाउन करते हो फिर आप स्टॉप कर जाते हो, why? Because of friction again. तो इस तरह की कई एग्जाम्पल्स को आप मेंशन कर सकते हो और पहले से भी हमारे लेसन से सुन सकते हो कुछ एग्जाम्पल्स के बारे में। अब पढ़ते हैं question number two, what is air resistance? Give two examples. फिर से वही बात आ गई कि अब air resistance को डिफाइन करना है जो कि हमने अभी अभी किया था। What is air resistance? Air resistance होती है when air causes an object to slow down or stop when it comes into contact with it. तो इसकी एग्जाम्पल क्या होगी? इसकी भी एग्जाम्पल हो सकती है एरोप्लेन जो फ्लाई कर रहा होता है तो वो आहिस्ता हो जाता है, उसको डिफिकल्टी होती है मूव करने में बिकॉज ऑफ air resistance. उसके अलावा जो हमने बात की थी पैराशूट जब नीचे आता है तो वो भी air resistance को ही एक्सपीरियंस करता है। इस तरह से आप और भी कई एग्जाम्पल्स अपने इर्द गिर्द ऑब्जर्व करके इन आंसर्स में लिख सकते हो। अच्छे से डेफिनेशन लिखो, फिर उसकी एग्जाम्पल लिखो and be done with this exercise on your notebook. अब नेक्स्ट चैप्टर में हम इसको इंशाल्लाह आगे लेके चलेंगे and will discuss more about machines. तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़ and take care of yourselves.